हेलो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चानल को CCTV और सेक्योर्टी सिस्टम रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए मल्टी टेक यूट्यूब चालनल में आपका स्वागत है आज मैं एक छोटी वीडियो लेकर करके आया हूं कि हम कैसे पता करें कि कि सबसे पहले हम सिस्टम पे चलते हैं और सब्सक्राइब का सहारा लेना पड़ेगा तो आते हैं सिस्टम पे तूल पे हम चलते हैं और यहां पे दोगवर कर रही है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं इसको अभी देख रहे हैард में तो वह Active mode में नहीं होगा वह Inactive mode में होगा तो मैंने यह भी बताया आप आपको जब inactive mode में रहेगा तो हम कर सकते हैं क्या होता है यह देख सकते हैं और अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा browser पर जाना पड़ेगा खोग कोई भी browser आप ले सकते हैं यहा network अब एक कैमरे की आइप यहां पर फीड करते हैं जिसे 192.168.0.40 है 40 को हम open करते हैं यहां पर यूजर नेम डालेंगे admin देन उसके बाद password फीड करेंगे configuration पर क्लिक करेंगे उसके बाद हमें system में जाना है system में maintenance एक option आती है maintenance पर क्लिक करेंगे यहां पर है restore और parameters to default setting तो हमें default में क्लिक करना है यह जस्ट आपको बताने के लिए कर रहा हूं आप purchase करेंगे तो वह already in active mode में ही camera मिलेगा तो उसे हमें active करने के बाद क्या क्या करना पड़ता है मैं वह detail से हम आपको बताने जा रहा है कुछ सेकेंड चलने के बाद हमें क्या करना है फिर SADP टूल को open करके देखना है refresh करेंगे अभी camera restart होता है तो यहां पर एक देड़ मिनट का समय लगता है उसमें रिफ्रेस करते रहेंगे अब देखते यहां पर status में in active दिखा दिया तो IP भी चेंज हो गई यानि कि डिफॉल्ट IP हमारी vision camera की क्या होई यहां पर 192.168.1.64 ठीक है तो आप जब purchase किजिएगा तो आपको इसी रूप में यानि status आपका in active ही सो करेगा अगर आपने 8 camera लगाये हैं या 16 camera लगाये हैं एक साथी SADP टूल पे तो in active बोर्ड में सभी कि IP क्या होगी 192.168.1.64 तो हमें करना क्या होगा जब नए camera लाते हैं तो सबसे best तरीका होता है कि आप laptop पे उसे IP को modify करें और active करें ठीक है अभी यह default है तो हमें करना क्या पड़ेगा यहाँ पे सबसे पहले हम select करेंगे जैसे ही हम select करेंगे तो right side में आ जाएगा यहाँ पे कि आप password create कीजिए ठीक है तो password आपको अपने हिसाब से यहाँ पे create करनी है अब यह error दे रहा है अगर error आपके पास आता है तो आपको कुछ नहीं करना है CDP tool को बंद कर देना है उसके बाद फिर से on कर लेना है अब यहाँ पर पासवर्ड फीड कर रहा है अब यहाँ पर लिख दिया the device is activated अब यह एक्टिवेटेड हो गया यहाँ पर cancel भी कर सकते हैं उसके बाद रिफिरेस करके देखेंगे यहाँ एक्टिव आ गया बट अभी IP चेंज नहीं हुई चीक है तो साथ साथ ही हम क्या कर लेते हैं इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम IP को मोडिफाई कर लेंगे यानि जीरो डॉट के सबनेट में मैं ले जाता हूं जीरो डॉट फोर्टी कर लेता हूं एक चीज और यहाँ पर ध्यान अखना है गेटिवे को भी चेंज करना है जीरो डॉट वन उसके बाद आपने जो पासवर्ड क्रेट किया है उस पासवर्ड को यहाँ पर फीड करेंगे लैंद मोडिफाइब केंदे करना है प्रप्राइब आप अब यह चेंज नहीं हो पारा है अब यह चेंज नहीं आने चाहिए एक बार में ही सक्सीट कर देता है अब ही चेंज कर रहा था तो इसमें एरर आया आयपी में तो कोई इसू नहीं आयपी हम क्या करेंगे अगर एरर आता तो हम छोड़ देंगे और उसे करिड़ करके हम वही पर आयपी को मोडिफाई कर सकते हैं यानि NVR पर ठीक है कोई इसू नहीं आएगी इसमें तो मैंने आपको बताया कि जो आयपी कैमरे होते हैं किसी कमपनी की उसकी डिफोल्ट आयपी को हम कैसे पहचानेंगे तो डिफोल्ट आयपी कैसे पहचानेंगे उसके लिए मैंने आपको बताया अभी कि इनेक्टिव मोर्ड में हमारे कैमरे आते हैं तो उसे हमें एक्टिव करना पड़ता है जो इनेक्टिव मोर्ड में IP हमें SADP टूल के द्वारा दिखती है या उसके स्क्रीन पे दिखता है वही हमारी default IP होती है ठीक है तो फिलहाल आज के लिए इतना ही है फिर मिलते हैं आपको एक छोटी सी वीडियो लेकर पे next वीडियो में तब तक के लिए बाई